नमस्कार दोस्तों, stockmarket Study में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के अपडेट के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं जिस कंपनी के बारे में बात करूँ उसका नाम है संवर्धना MOTHERSON SUMI इंटरनेशनल लिमिटेड। तो संवर्धना MOTHERSON SUMI इंटरनेशनल लिमिटेड एक ऐसे कंपनी है जिसके बारे में बात, तो इस कंपनी एक पॉपुलर ऑटो इंसिलरीज कंपनी है और ऑटो इंसिलरीज इंडस्ट्रीज में कंपनी नंबर वन है और कंपनी बहुत पुराना कंपनी है और देखा जाए तो कंपनी BONUS एंड स्प्लिट देने का बादशाह है। जितनी बार आपको BONUS और स्प्लिट इस कंपनी ने दिया है, आ, शायद ऑटो इंसिलरीज कोई भी कंपनी ने इतनी बार BONUS एंड स्प्लिट नहीं दिया। अगर यही चीज़ को मैं यहाँ पे दिखा दूँ तो आप BONUS के हिस्ट्री में जाएंगे तो आपको लंबा लिस्ट मिलेगा। 2005 से तो आपको दिखा रहा है, उससे पहले भी आपको BONUS मिलते थे और इस कंपनी हर टाइम वन टू रेशियो का ही BONUS देते हैं। इसका मतलब हर दो शेयर में आपको एक शेयर के BONUS के हिसाब से दे रहा है। तो बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन होते हैं, सर आ, इस कंपनी के ऊपर शेयर प्राइस क्यों क्यों अभी भी हंड्रेड के नीचे है? क्योंकि इसके पीछे एक ही कारण है, कंपनी जब भी कुछ तो अपर साइड में जाते हैं तो कंपनी BONUS अनाउंसमेंट कर देते हैं। तो मान के चलिए अभी सौ रुपीज़ में गया और कंपनी बता रहा है कि एक के एक के बदले sorry one is to two ratio का BONUS मिलेगा। इसका मतलब हर दो शेयर में आपको एक BONUS शेयर मिलेगा। तो इस दो इस BONUS सौ रुपीज़ तक अब मतलब उस टाइम हो जाएगा, प्राइस हो जाएगा सेवेंटी फाइव। किसको? क्योंकि यहाँ पे जो एडजस्टमेंट प्राइस होगा ना, यहाँ पे जो एडजस्टमेंट प्राइस होगा उसी तरीके से इसका भी एडजस्टमेंट हो जाएगा। अगर वन इस टू वन का BONUS मिलता तो सौ का प्राइस हो जाएगा पचास, और अगर टू इस टू वन का मिला है तो इसका और भी आधा कर दीजिए, मतलब पच्चीस, उसके साथ प्लस कर दीजिए, हो जाएगा सेवेंटी फाइव। तो इसी तरीके से कारण के वजह से स्टॉक के ऊपर हमेशा एक रेंज के ऊपर ही देखने को मिलता है, ज़्यादा हाई प्राइस में कभी भी देखने को नहीं मिला। तो कंपनी रिसेंट भी BONUS दिया था, अभी फिर से कंपनी बता रहा है कि फिर से इस ईयर में नहीं तो नेक्स्ट ईयर में BONUS देने वाले हैं। इसका मार्केट कैप कितना है? Sixty five thousand crore. Company का पी रेशियो थोड़ा सा हाई है, आ, कितना हाई है मैं आपको दिखाऊंगा। R O C R E average level के आसपास है। कंपनी के पी रेशियो के बारे में बात करूँ तो कंपनी का करंट पी रेशियो जो है वो देखा जाए तो फोर्टी के आसपास है और कंपनी का पाँच साल के पी रेशियो कितना है, एवरेज पी रेशियो थर्टी के आसपास है। तो पी रेशियो में एक करेक्शन देखने को मिला है। मेरे हिसाब से इस करेक्शन में एक पॉजिटिविटी तो है ही, साथ ही साथ इस पी रेशियो से एक एक चीज़ मैं आपको कहूँगा कि कंपनी का वैल्यूएशन अभी भी थोड़ा सा हाई है और वैल्यूएशन हाई मतलब बहुत हाई नहीं है। कंपनी का एवरेज पी रेशियो से देखा जाए तो थोड़ा सा वैल्यूएशन हाई लग रहा है। कंपनी का बाकी जो पैरामीटर्स आप देखेंगे, कंपनी का प्रोमोटर के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स है हाँ, मुझे कुछ दोस्तों ने ये भी कमेंट्स किया, सर कंपनी के ऊपर प्लेजिंग 1.91% का होल्ड, होल्ड मतलब प्लेज करके रखे हैं खुद के शेयर को, क्या इसमें कुछ गड़बड़ी देखने को मिलेगा? बिल्कुल नहीं, छोटा मोटा प्लेजिंग है, इस प्लेजिंग से कुछ भी आ, मतलब करेक्शन नहीं होगा, क्योंकि इतने बड़ा परसेंटेज में मान के चलिए आपके पास 100 शेयर है तो उनमें से आपके आप, आपको अगर मान के चलिए किसी को एक रुपया देना देने के लिए बोल बोले तो क्या आपको कुछ दिक्कत होगा? तो बिल्कुल नहीं ना। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी प्लेजिंग उतना ज़्यादा नहीं है, छोटा मोटा प्लेजिंग है और कंपनी के हाथ में कैश बहुत शानदार है। कंपनी जितने इनकम कर रहा है उससे कई गुना ज़्यादा, दुगना से आसपास कंपनी के हाथ में कैश है। तो कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस है, यहाँ पे मुझे क्वार्टरली जो रिजल्ट देखने को मिला, तो इस बार कंपनी हाईएस्ट रिजल्ट जनरेट किया और इसके चलते कंपनी के एक्सपेंस मेंटेनेंस हुआ और उसके चलते कंपनी का अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ। देखिए, ऐसे नहीं कि कंपनी प्रॉफिट नहीं कर रहा है, हर क्वार्टर्स में कंपनी प्रॉफिट को रिप्रेजेंट कर रहा है अच्छी तरीके से। उस बेसिस में देखा है तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है यहाँ पे भी कुछ अच्छा खासा खासियत देखने को मिला। Six hundred five hundred crore, six hundred ninety nine crore और सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट करोड़, तो इस तरीके से कुछ परफॉर्मेंस देखने को मिला है। तो अच्छी बात यह है कि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा खासा देखने को मिला है और उसी तरीके से कंपनी ने क्या किया, खुद को बैलेंस शीट को मेंटेन किया। तो बैलेंस शीट किस तरीके से रिजर्व लगातार बढ़ते चले गए और बोरिंग्स कम होता चला गया। तो बोरिंग्स कम होता चला गया, इसका मतलब ये नहीं कि मैं कहूँगा कि बोरिंग्स एकदम कम हो गया। अभी भी थर्टीन थाउजेंड करोड़ के आसपास बोरिंग्स है जो पिछले सालों की तुलना से कम है। अभी बोरिंग्स किस बेसिस में लिया गया वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि बोरिंग्स एक्चुअली लिया गया लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और देखा जाए तो लीज लाइबिलिटी, तीनों में ही कर्जा है। इस तीनों में ही कर्जा लेने के पीछे एक ही कारण है, कंपनी के जो लाइबिलिटीज़ है वो लाइबिलिटीज़ के बारे में बात करें तो कंपनी को इस बार चौदह हज़ार करोड़ के आसपास पेमेंट करना पड़ेगा और कंपनी का तो उतना प्रॉफिट नहीं हुआ। कंपनी का प्रॉफिट कितना हुआ? कंपनी की इस साल इस साल प्रॉफिट हुआ करीबन ढाई दो हज़ार करोड़। तो इस कंपनी को मेंटेनेंस करने के लिए कंपनी ने कर्जा उठाया है। तो रही बात कंपनी के इन्वेस्टर के, तो इन्वेस्टर ने F S D S public हर किसी के पास होल्डिंग्स है। एफ एस ने तो होल्डिंग्स को इंक्रीज किया, आठ परसेंट से बढ़ाकर कर दिया दस परसेंट और डी एस ने भी दस परसेंट से होल्डिंग को बढ़ाकर कर दिया पंद्रह परसेंट और पब्लिक के पास भी होल्डिंग्स नौ पर, बारह परसेंट से होल्डिंग को बढ़ाकर कर दिया नौ परसेंट। तो ओवरऑल यहाँ पे एक परसेंटेज देखने को मिला है। और इस हिसाब से कंपनी के ऊपर मैं आ, कुछ मंथ्स की डेटा दिखा दूँ, जहाँ पे म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया, कंटिन्यूसली यहाँ पे मार्च, अप्रैल, मई इस तीनों मंथ में बाई किए थे और जून और जुलाई में सेल किया। क्यों सेल किया मैं आपको बता दूँ कि MOTHERSON SUMI के ऊपर मैंने एक आपको ट्रेड मेंशन किया था और यहाँ पे ट्रेड क्या बना था आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से इस रेंज के ऊपर मैंने आपको बताया था कि इस रेंज के बाद एक बड़ा सा धमाका आपको दिखेगा और नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस बनेगा वो रेजिस्टेंस कुछ इस लेवल में बनेगा। और यहाँ पे रेजिस्टेंस कहाँ पे बना है, करीबन नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास। एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे फिर से आपको मिल सकता है। वो अपॉर्चुनिटी क्या है मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे एक बिग हेड बना और बिग हेड बनने के बाद यहाँ पे एक छोटा सा शोल्डर क्रिएट हो रहा है। तो जब हेड एंड शोल्डर कंप्लीट हो जाएगा तो एक बड़ा सा मोमेंटम दिखेगा और मेरे हिसाब से ये जो मोमेंटम आप, आपको दिखेगा वो कहाँ तक दिखेगा, यहाँ पे टॉप लेवल तक देखने को मिल सकता है।
तो फिलहाल के लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ, जब कोई इस तरीके से पैटर्न्स कंफर्म होगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है जोमाटो। तो जोमाटो देखिए आज तक की फर्स्ट टाइम कंपनी ने क्या किया, प्रॉफिट दिखाया। और मुझे बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर इतने बड़े कंपनी 80,000 करोड़ के आसपास कंपनी है और सिर्फ 2 करोड़ का प्रॉफिट किया, क्या इसमें खुश होना चाहिए? मेरे हिसाब से खुश तो नहीं होना चाहिए, मगर एक बात तो क्लियर है, कंपनी का मैनेजमेंट धीरे-धीरे करके खुद को बिजनेस को ट्रैक पर लेके आ रहा है। क्योंकि ट्रैक पे नहीं था, एक टाइम कंपनी को डिलीवरी बॉयज़ को 35 रुपीज़ देना पड़ता था, आज वो 20 रुपीज़ दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए 15% का हर डिलीवरी में 15% कम हो रहा है, मतलब सोचिए कितना बड़ा कंपनी खुद को, अ, सही जगह पे लेके आ रहा है। और देखिए डिलीवरी कंपनी आज नहीं तो कल, अ, मतलब आज तो डिलीवरी बॉयज़ को अच्छा खासा मतलब बिजनेस को ग्रोथ हो रहा है, फ्यूचर में और भी ज़्यादा ग्रोथ होने वाला है। क्योंकि देखिए जब लोगों के हाथ में टाइम नहीं होगा ना, लोग काम में बिजी होगा और भी ज़्यादा बिजी होगा, तो लोग खाने पीने का चीज़ बाहर से ही ऑर्डर करेंगे। तो जब ऑर्डर करेंगे उसको डिलीवरी करने के लिए किसी न किसी, अ, कंपनीज को तो चाहिए। हाँ, आप बोल सकते हैं सर इस सेक्टर में बहुत सारे कंपनीज हैं, जैसे स्विगी हो गया, डंजो हो गया, तो इस तरीके से कंपनी भी तो डिलीवरी कर रहे हैं। हाँ, आपके बात सही है, फिर भी जोमाटो सबसे पॉपुलर ब्रांड है। अगर आपको दूसरे कोई भी 5 व्यक्ति के नाम अगर पूछेंगे तो वो आपको यही कहेंगे कि रास्ते पे मुझे जोमाटो ही दिखते हैं। गांव-गांव तक भी जोमाटो पहुंच चुके हैं, जहाँ पे स्विगी एंड डंजो नहीं पहुंच पाए। तो सोचिए बिजनेस को किस तरीके से फैला कर रखा है। तो मेरे हिसाब से जोमाटो के ऊपर फोकस होना चाहिए। तो हाँ, एज अ लॉन्ग टर्म के लिए मैं अभी तक कोई भी निवेश नहीं कर करके रखा हूँ। छोटा मोटा निवेश किया था आ, और वो मैंने एग्जिट भी कर दिया। और शॉर्ट टर्म के लिए एज ए स्विंग ट्रेडिंग्स के लिए मैं बहुत बार इस कंपनी के ऊपर एंट्री लिया हूँ। वो कहाँ कहाँ पे एंट्री लिया वो तो मैं आपको पहले डिस्कस कर चुका हूँ। अभी कहाँ पे एंट्री बना है वो मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले एक चीज़ आप नोटिस करना, कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट में इस बार कंपनी का सेल्स देखिए, करीबन 2400 करोड़ के आसपास सेल हुआ, जो पिछले बार 2000 करोड़ था, उससे पहले 1900 था। तो ओवरऑल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो एक्सपेंस भी कंपनी का मेंटेनेंस हुआ और ओवरऑल कंपनी का नेट प्रॉफिट में कंपनी का पॉजिटिविटी देखने को मिला। देखिए कंपनी किस तरीके से लॉसेस करते थे, उसके बाद धीरे धीरे करके कंपनी लॉसेस को कम किया, उसके बाद फर्स्ट टाइम कंपनी 2 करोड़ का प्रॉफिट किया। अभी ये देखना है कि कंपनी का नेक्स्ट क्वार्टर्स में, इसका मतलब क्वार्टर टू में कंपनी प्रॉफिट करते हैं कि नहीं करते हैं। अगर प्रॉफिट किया तो ठीक है, अगर प्रॉफिट नहीं किया तो यही सोचना है कि कंपनी के मैनेजमेंट में अभी भी टाइम लगेगा खुद को रिकवरी करने में। तो एज ए मतलब बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी का रिजर्व बढ़ता चला जा रहा है, उसके साथ साथ कंपनी का बोरिंग्स कम होता जा रहा है। आप कहेंगे सर इस बार की 500 करोड़ का कर्जा क्यों लिया गया? देखिए इसके पीछे कारण भी है। 500 करोड़ कर्जा आपको कोई भी कर्जा नहीं दिखेगा, आपको कोई भी शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए कर्जा नहीं दिखेगा, आपको लीज लाइबिलिटी दिखेगा। लीज लाइबिलिटी क्या होता है मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि मान के चले मैं कोई जगह भाड़े पे लेना चाहता हो, कोई भी दुकान, कोई भी हॉल में भाड़े पे लेना चाहता हो, तो इस तरीके से जगह को लीज लाइबिलिटी कहा जाता है। तो कंपनी लीज लाइबिलिटी इसीलिए दिया क्योंकि लिया क्योंकि कंपनी का बिजनेस को बड़ा करना है। तो कंपनी का फिक्स एसेट भी इंक्रीज हुआ और इस बार कंपनी का हाईएस्ट फिक्स एसेट देखने को मिला। आज तक कि इतना फिक्स एसेट कभी नहीं बढ़ा। तो जो सोचिए कंपनी का जो पैरामीटर्स आपको मैं शेयर कर रहा हूँ वो बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिला है। तो इसलिए शायद इन्वेस्टर भी धीरे धीरे करके होल्डिंग्स को बढ़ा चुके हैं। तो देखिए जितने पास पब्लिक के पास होल्डिंग्स था, पब्लिक ने क्या किया, फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा शेयर को बेचा और इस शेयर को किसने खरीदारी किया, एफ एस ने। एफ एस के पास टेन परसेंट होल्डिंग था, वो बढ़ के हो चुके फिफ्टी फोर परसेंट। तो प्रोमोटर के पास कोई भी होल्डिंग्स नहीं है, कोई भी प्रोमोटर इसका हिस्सेदारी नहीं लेकर रखा। तो रही बात इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड के क्या राय है, आप देखेंगे लास्ट कुछ मंथ से कंटिन्यूसली बाइंग होता जा रहा है और कंटिन्यूसली बाइंग इसीलिए हो रहा है क्योंकि मैंने आपको एक चार्ट पैटर्न मेंशन किया, मैंने आपको ये भी बताया कि यहाँ पे लोअर रेंज है, इस लोअर रेंज में कंपनी बार बार रिटेस्ट कर रहा था और रिटेस्ट करने के बाद कंपनी आपस साइड में ट्रेड करेगा, क्योंकि यहाँ पे जो रेंज बना था, आप अगर इस रेंज को मार्किंग कर दूँ तो आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से नजरिया देखने को मिला और इस लेवल को कंपनी ने क्या किया, यहाँ पे ब्रेकआउट किया, रिटेस्ट किया, उसके बाद धमाका किया। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रेड लिया था और मैंने आपको मेंशन भी किया था और मेंशन इसलिए किया था क्योंकि आपको पता चले कि कहाँ पे ट्रेड बन रहा है। और यहाँ पे ट्रेड लेने का मेरा दो मकसद था। पहली बात, कंपनी यहाँ पे इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया और रिटेस्टमेंट भी किया। दूसरी बात, यहाँ पे क्या हुआ, 200 डेज ईएमए के ऊपर भी क्लोजिंग दिया। जब इतनी सारे पॉजिटिविटी देखने को मिला, उसके साथ वॉल्यूम भी पॉजिटिव में था, तो मैंने एंट्री लिया और नेक्स्ट रेजिस्टेंस तक मैंने एंट्री लिया, यहाँ तक मेरा टारगेट था। और मैं आपको ये भी बता दूं, कंपनी के ऊपर एक बिग मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या बना, एक शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड बना और उसके बाद फिर से एक शोल्डर बनने वाले हैं। तो मैं अगर आपको मार्किंग कर दूँ तो यहाँ पे क्या बना, एक शोल्डर, उसके बाद एक बिग यहाँ पे हेड बना है, फिर से यहाँ पे एक शोल्डर बनेगा। तो जब शोल्डर कंफर्म होगा तब एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखेगा और यहाँ पे टॉप लेवल तक वो जा सकते हैं। तो मैं इंतजार कर रहा हूँ उसी मौके का, तो मौका जब बनेगा मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है बीएसई। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। बीएसई के बारे में बात करूँ तो बीएसई इंडिया की एक लीडिंग और सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कंपनी है। देखिए स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बात करूँ, देखिए आज बीएसई के अंदर 5000 से भी ज़्यादा कंपनीज लिस्टिंग है, ये हमेशा सुनने को मिला है। तो कंपनीज को अर्निंग कहाँ से होते हैं, जितने सारे कंपनी लिस्टिंग है उसकी ऊपर कंपनी एक चार्जेस पेमेंट मतलब चार्जेस करते हैं, उस चार्जेस को कंपनी का इन, इनकम के हिसाब से देखा जाता है। कंपनी में खासियत क्या है, कंपनी एक रुपया भी कर्जा लेकर नहीं चल रहा है और कंपनी का एनुअली इनकम भी अच्छा खासा है। कंपनी के पी रेशियो थोड़ा सा हाई है, कोई बात नहीं, R O C R I best है, मतलब बेस्ट मतलब एक एवरेज लेवल के आसपास है। कंपनी में जो खासियत मुझे सबसे अच्छा लगता है वो है कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट। आप देखेंगे कंपनी हर साल हर हर क्वार्टर में खुद को अलग तरीके से रिप्रेजेंट किया। कंपनी लगातार लगातार खुद को जो रेशियोज है उसको बढ़ाते चला गया और कंपनी के एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखा और कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है वो लगातार लगातार बढ़ाते चले गए और इस बार कंपनी का हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट देखने को मिला। आप कहेंगे सर इतना बड़ा प्रॉफिट क्यों हो गया? क्योंकि कंपनी को आदर्श इनकम से साढ़े चार सौ करोड़, चार सौ तीस करोड़ के आसपास आदर्श इनकम से प्रॉफिट हुआ। तो मैं इस आदर्श इनकम को छोड़ ही देता हूँ क्योंकि इस बार हुआ, पिछले बार होगा ऐसी कोई गारंटी नहीं है। तो मैं अब हमेशा आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखा देता हूँ। देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी पॉजिटिविटी देखने को मिला है। तो सारे चीज़ जब पॉजिटिविटी होते हैं तो उस कंपनी में अपकमिंग कुछ ईयर्स में ग्रोथ देखने को मिल सकता है। जैसे रिजर्व भी बढ़ चुके हैं, फिक्स एसेट भी बढ़ चुके हैं, उसके साथ साथ कंपनी के जो लाइबिलिटीज़ है वहाँ पे एक चीज़ आप देखेंगे तो कंपनी का जो ट्रेड्स पेबल है सिर्फ 80 करोड़ देना बाकी है। तो उसके बाद कंपनी का सारे पैसे क्लियर हो जाएगा। तो कंपनी के जो म्यूचुअल फंड वाले के जो राय है, मैं आपको बात बात करूँ तो मैंने आपको एक ट्रेड लेवल मेंशन किया था। उसके बाद देखिए किस तरीके से धमाका जैसे म्यूचुअल फंड ने बाई किया और किस तरीके से उसको ऊपर लेके गया। मैं आपको बार बार बोलता हूँ जो कप विथ हैंडल पैटर्न्स, साथ ही साथ हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स जो बनते हैं, तो इस तरीके से पैटर्न्स मैं आपको इसीलिए दिखाता हूँ क्योंकि वही लेवल में से रिटेल पब्लिक नहीं, उसी लेवल में इंस्टीट्यूशन ज़्यादा से ज़्यादा खरीदारी करते हैं और इंस्टीट्यूशन खरीदने के बाद ही वो शेयर रॉकेट बन जाते हैं। एक पॉइंट मैं और आपके साथ शेयर करता हूँ, इसका जो डिलीवरी रिपोर्ट है, डिलीवरी के जो परसेंटेज आप देखेंगे तो लास्ट कुछ मंथ से आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली देखिए डिलीवरी को पॉजिटिवली देखने को मिला है। तो इसका मतलब कंटिन्यूसली वो बाई करते जा रहा था इंस्टीट्यूशन, और हर कोई व्यक्ति पब्लिक से लेकर इंस्टीट्यूशन लेकर हर कोई व्यक्ति बाई करते जा रहा था। तो रही बात इस कंपनी का चार्ट पैटर्न का, तो मैंने आपको फिर से एक बार ट्रेड मेंशन किया। वो ट्रेड कुछ इस तरीके से बना, यहाँ पे क्या बना, एक कप विथ हैंडल पैटर्न बना और एंटी भी कहाँ पे बना मैं वो भी आपको मेंशन किया। तो देखिए इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया और इस कैंडल ने कंफर्मेशन कर दिया। तो ब्रेकआउट कंफर्मेशन इस कैंडल के ऊपर हुआ, तो मैंने यहाँ पे एंट्री लिया और मेरा टारगेट कहाँ तक है, मेरा टारगेट है ग्यारह सौ चालीस रुपीज़ के आसपास। तो ऑलमोस्ट 48% का गेन है। अगर मुझे यहाँ पे एक साल में भी गेन मिले तो भी कोई बात नहीं, तो मुझे नहीं लगता एक साल लगेगा। जिस तरीके से कंपनी परफॉर्मेंस कर रहा है मेरे हिसाब से सिक्स मंथ के अंदर अंदर ही टारगेट मिल जाएगा। बाकी टारगेट कब मिले कुछ उसका कोई पता नहीं। मैं जस्ट जब एंट्री बना था मैं आपके साथ शेयर किया था और आप मेरा पुराना सब्सक्राइबर है तो आपको पता है। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ जिसका नाम है जे टी एल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो इस कंपनी देखा जाए तो एक स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो इस कंपनी ने एक अच्छा खासा धमाका परफॉर्मेंस करने के बाद कंपनी का प्राइस था सिर्फ 200 के आसपास, सॉरी 200 नहीं 180 के 190 के आसपास, वहाँ से कंपनी 400 तक जर्नी दिखाया। इसका मतलब कंपनी आपका फंड दुगना कर दिया। तो इस दुगना करने के बाद बोर्ड ने एक अनाउंसमेंट किया, वो अनाउंसमेंट क्या है, BONUS का। तो कंपनी सेवन सितंबर में एक के बदले एक BONUS के हिसाब से देने वाले हैं। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। और ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, किसी भी स्टॉक के रिकमेंडेशन और टिप्स नहीं था। अगर आपको रिस्क लेना है तो आप खुद के रिस्क के हिसाब से काम करिए। आ, मेरा काम यही है कि आपको सिखाना समझाना है और आपका काम है सीख कर समझ कर काम करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। धन्यवाद।